टेलिकॉम मंत्री अश्वनी वैशनव ने कहा कि भारत सवदेश में विक्सित 6G टेखनीक की दिशा में काम कर रहा है जिसे 2023 की आखर या 2024 की शुरुआत में लौच करने का टार्गेट सेट किया गया है एक वैशनव ने कहा कि टेखनीकों और इंजीनियरों को जरूरी परमेशन पहले ही दी जा चुकी है उन्होंने कहा 6G का डेवलप्मेंट शुरू हो चुका है इसकी समय सीमा 2023 का आखर या 2024 की शुरुआत रखी गई है इसी दिशा में हम आगे बढ़ रही हैं हम भारत में टेल टेलिकॉम डेवाइज भारत के टेलिकॉम नेटवर्क में सर्विस देगा और ये वैश्विक स्तर पर भी भेजा जा सकता है मंद्री ने कहा कि 6G के अलावा सब्देशी 5G की भी शुरुआत हो रही है अगले साल के तीसरी तिमाही तर टेक्नलोजी के लिए एक एहम सफ्ट स्ट्रिकॉररेशन प्रोसेस शुरू कर दी है या प्रकुरिया आने वाले साल में फरवरी मार्च की समय सीमा में कहीं खтов होने की उमीद है फिर निलामी प्रक्रिया कलेंडर येर 2012 की दूसरी इतिमाही में होगी इस साल के शुरुवात में केंद्रिय मंत्री मंडल ने टेलिकॉम कंपनियों की शॉर्ट टर्म लिक्विरिटी जुरूरतों के साथ लॉंग टर्म इश्यू पर ध्यान देने के लिए नौ सोदारों के एक सेट को मंजूरी दी थी ब्यूरे रिपोर्ट सच कहूं